औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बी you excellence के साथ एक बार फिर आज हम आपको अपने यूट्यूब चैनल पे खुशामदीद कहते हैं। स्टूडेंट्स, आज हमारा लेक्चर नंबर टू है। तो लेक्चर नंबर टू को हम लोग देखते हैं। इसमें हम लोगों ने क्या देखना है कि when you write a program in C plus plus it is known as source code. ठीक है, तो मतलब कि जब आप लोग सी में प्रोग्राम लिखते हैं तो तब क्या होता है कि वो सोर्स कोड में कन्वर्ट करता है और कंपाइलर जो होता है वो सोर्स कोड को मशीन कोड में कन्वर्ट करता है। If you want to run code on Linux तो लिनक्स बेस्ड कंपाइलर होता है। तो <clears throat> जावा में इस तरह नहीं है, जावा में ये है, Java has introduced the concept of W O R A, write once run anywhere. आप लोगों को ये डब्ल्यू ओ आर ए और ये जो है ये आप लोगों को लाजमी एम सी क्यूज में आएगा। ठीक है, ये आप लोगों ने लाजमी देखना है। ठीक है, इसमें क्या है, और जे वी एम और जावा वर्चुअल मशीन ये भी जो है वो आएगा। इस सब को देखते हुए अगर हम लोग इसी डायग्राम को समझ लें तो हमें पता चल जाएगा। जावा सोर्स कोड जो है वो जावा कंपाइलर उसको जावा बाइट कोड में कन्वर्ट करता है, फिर उसके बाद जावा इंटरप्रेटर जो है वो इसको मशीन कोड में कन्वर्ट करता है। ठीक है, ये आप लोगों ने सारा यहाँ से देख लेना। बाइट कोड क्या होता है, Java program are compiled into a form called Java byte code. ठीक है, मतलब कि जिसमें वो कंपाइल करता है उसको जो है वो हम लोग बाइट कोड कहते हैं। ठीक हो गया। ये आप लोगों को पता है कि जब प्रोग्राम जो होता है, जो सोर्स होता है वो आप लोगों के पास डॉट जावा फाइल में होता है। जब आप लोगों के पास बाइट कोड में कन्वर्ट हो जाता है तो वो आप लोगों के पास जो है वो डॉट क्लास फाइल में होता है। उसके बाद मैंने आपको बताया था ज़्यादा क्लासेस हो तो वो जिप फॉर्मेट में होती हैं। ठीक है, जैसे कि आप लोगों के पास लिखा हुआ है Java virtual machine. The central part of the Java platform is Java Virtual Machine. Java bytecode execute the special software known as virtual machine. ठीक है, ये जावा वर्चुअल मशीन होती है जो कि डिफरेंट एप्लीकेशन इसके ऊपर रन कर रही होती है। मतलब कि अगर आप विंडो के ऊपर भी हैं, आप इसकी भी अगर आप लोगों को असाइनमेंट आई है तो आप लोगों ने जावा वर्चुअल मशीन को इंस्टॉल करना है, फिर उसके ऊपर आप लोगों की एप्लीकेशन जो है वो रन होगी। मतलब ये जितने भी ऑपरेटिंग सिस्टम है इन सब के ऊपर पहले ये इंस्टॉल होगी तो फिर आपकी एप्लीकेशन चलेगी। जे आर ई भी आप लोगों के पास इंपॉर्टेंट एब्रीवेशन है, Java Runtime Environment. <clears throat> The Java Virtual Machine is a part of a large Java Runtime Environment. Each operating system and C P U architecture require different J R E. मतलब कि हर ऑपरेटिंग सिस्टम का डिफरेंट होता है। ठीक है, without an available J R E of given it is impossible to run a Java software. ठीक है, ये आप लोगों को <clears throat> ये आप लोगों को लाइन जो है ये आप लोग इसको हाईलाइट कर ले, इस लाइन को, ठीक है, और उसके बाद जो है वो आप लोग इस लाइन को हाईलाइट कर लें। ठीक है, ये मैं हाईलाइट इसलिए कर रहा हूँ ताकि आप लोग भी अपने नोट्स को साथ देखते जाएं। ठीक है, ये आप लोगों के पास बना हुआ है। और <clears throat> ये I think ये कोई इसने प्रॉपर एक बताया कि जावा में हम लोग किस तरह जो है वो एक प्रोग्राम को लिखते हैं। Editor, compiler, class loader, byte code verifier और इंटरप्टर, ये फाइव फेजेस होते हैं। फेज नंबर वन में देखें एडिट क्या होता है। एडिटर ये है कि आपको कोई ना कोई एडिटर चाहिए होता है, ठीक है, लाइक नोटपैड वगैरह, जिसके ऊपर जो है वो आप लोग अपना प्रोग्राम कैरी कर सकें, ठीक है। या ज़्यादातर हमारे जो यहाँ पर वो बताता है कि हमारी भी जो असाइनमेंट्स आती हैं या जो भी हमारे ऊपर इसके ऊपर कोई भी वो प्रोजेक्ट वगैरह छोटा देता है तो वो हम हमें जो इंस्ट्रक्टर होता है वो ज़्यादातर नेट बीन्स का कहता है, ठीक है। तो आप सब नेट बीन्स आप लोगों के पास होना चाहिए। कंपाइल आप लोगों ने कैसे करना है वो आप लोगों को पता है। To compile a Java program, compile करने के लिए इस इसको आपने अंडरलाइन कर लेना है, ठीक है, आप इसको देख लें। To compile a Java program called welcome dot Java type <clears throat> javac, for example आपने welcome dot जावा के नाम की एक बनाया है, ठीक है। कंपाइल करने के लिए आप लोग जब इसको कंपाइलर को देंगे तो ये welcome dot class में इसको प्रोड्यूस कर देगा जो कि बाइट कोड होगा जावा का, ठीक है। फेज थ्री में आप लोग इसको लोडिंग करेंगे। In phase three must be placed in memory before execute, मतलब कि आपकी मेमोरी में पहले ही होना चाहिए, ठीक है। uh, यहाँ से इसको आप लोग करेंगे यहाँ तक, ठीक है। Application are loaded into memory and executed using the Java interrupt, ठीक है। और इंटरप्ट करने के बाद आप लोग जो है वो इसको इंटरप्रेटर जो है वो इसको कमांड लाइन में करेगा और फिर आपका जो प्रोग्राम है वो रन हो जाएगा। Verify before verify phase four to ensure the byte code, मतलब कि आप लोगों ने इंश्योर करना है कि बाइट कोड जो कि आपने बताया है वो वैलिड है कि नहीं valid. To ensure the byte code class are loaded from the inter are valid, ठीक है। और फेज फाइव में फाइनली जो आपका जो है वो रन टाइम इन्वायरमेंट में आपका जो है वो एग्जीक्यूट हो जाएगा। Uh, मतलब कि the computer under the control of C P U interrupt the program one byte code at a time. The performing action program may not work at a first try, मतलब कि ज़रूरी नहीं कि फर्स्ट ट्राई में करे, उसके पास कुछ पॉसिबल एरर्स भी हो सकते हैं, उन एरर्स को देख के भी वो जो है वो बता सकता है। तो आज के इस लेक्चर में आपने ये देखना है एडिट, कंपाइल, लोडिंग और